हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के क्लास में हम MA History MHI-101 का सेकंड लेसन पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कांस्ययुगीन सभ्यता प्रथम के बारे में। दोस्तों, हमने फर्स्ट लेसन के अंदर में पढ़ा था आरंभिक मानव समाज के बारे में। आरंभिक मानव समाज किस प्रकार का था, मनुष्य का विकास किस प्रकार से हुआ, किस प्रकार से आरंभिक मानव स्टार्टिंग में शिकार और संग्रहण के थ्रू अपना जीवन व्यापन करता था, इसके बारे में हमने बात किया। समय के साथ परिवर्तन हुआ, मनुष्य ने पाषाण के औजार बनाए, पशुओं को पालतू बनाया। पाषाण के औजार में भी परिवर्तन हमें देखने के लिए मिल जाता है। जो स्टार्टिंग के औजार थे वो बहुत बड़े हुआ करते थे, धारदार नहीं हुआ करते थे, पर समय के साथ में जैसे जैसे परिवर्तन हुआ औजार छोटे होते चले गए। हड्डियों का उपयोग किया गया औजार बनाने के लिए, ठीक है, धारदार औजार बनाए जाने लगे, जिससे शिकार करना ईजी हो चुका था। कृषि की ओर भी मनुष्य धीरे धीरे अग्रसर होने लगा। पर जैसे ही कांस्ययुगीन सभ्यता की शुरुआत होती है, जहां पे मनुष्य धातु का उपयोग करके औजार बनाना आरंभ कर देता है। धातु का उपयोग करके औजार बनाना मनुष्य के लिए क्रांतिकारी गतिविधि के तौर पे माना गया, जहां से सबसे ज्यादा परिवर्तन मनुष्य के समाज के अंदर में देखने के लिए हमें मिल जाता है। तो इस चैप्टर के अंदर में जो उस समय की जो सभ्यता हुई, जो उस टाइम पर कांस्ययुगीन सभ्यता के तौर पर विकास हुआ, जहां पे सबसे पहले धातु का उपयोग किया गया, उसके बारे में बात करने वाले हैं। टोटल इस चैप्टर के अंदर में चार टॉपिक आते हैं, चारों टॉपिक इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में एक ना एक टॉपिक पूछा ही जाएगा। आज का जो हमारा वीडियो रहेगा ये पार्ट वन में रहने वाला है, जहां पे हम डिटेल में समझेंगे प्राचीन मिस्र की सभ्यता के बारे में, मिस्र की सभ्यता किस प्रकार की थी इसके बारे में बात करेंगे। और आने वाले जो अदर पार्ट्स होंगे उसके अंदर में हम बात करेंगे मेसोपोटामिया की सभ्यता के बारे में, हड़प्पा की सभ्यता के बारे में, चीन की सांग सभ्यता के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए वीडियो यहाँ से स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा प्राचीन मिस्र की सभ्यता को लेकर। प्राचीन मिस्र की सभ्यता को अगर हम देखें तो नील नदी के निचले हिस्से के किनारे केंद्रित पूर्वी उत्तरी अफ्रीका की एक प्राचीन सभ्यता के तौर पर जानी जाती है। मिस्र की जो सभ्यता है, उदय जो इसका हुआ मिस्र की सभ्यता का, वो नील नदी घाटी में हुआ। आप देखोगे तो मैंने आपके लिए मैप भी लगा रखा है, तो ये ग्रीन में ये देख रहे हो ना, ये पूरा ये ये नील नदी है जो इस तरीके से बहती है इजिप्ट के अंदर में। यहाँ पे देखोगे तो इजिप्ट दो पार्ट में बटा हुआ है, जो ऊपरी लोअर इजिप्ट और अपर इजिप्ट के तौर पे बटा हुआ है। आप देखोगे तो ये ऊपरी वो लोअर वाला हो गया निचला हिस्सा और इधर वाला हो गया ऊपरी हिस्सा। तो यहाँ पे देखोगे नील नदी के निचले हिस्से के किनारे में, ठीक है, तो ये नील नदी के किनारे में एकदम लास्ट साइड में इधर जाके यहाँ पे मिस्र का उदय देखा जाता है। इजिप्ट को ही हम मिस्र के तौर पे जानते हैं, ठीक है, समझ में आता है। नील नदी की अगर लंबाई देखोगे तो 700 किलोमीटर लंबा नील नदी है और इसकी औसतन चौड़ाई देखोगे तो 10 किलोमीटर लंबा औसतन चौड़ाई इसका देखने के लिए मिल जाता है। मिस्र या फिर इजिप्ट जो सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है, किस चीज के लिए प्रसिद्ध है, तो अपने पिरामिडों के लिए प्रसिद्ध है। देखोगे यहाँ पे बहुत सारे जो टूरिस्ट हैं वो भी घूमने के लिए गए हैं। अगर आप कभी गए हो तो बहुत अच्छी बात है, बट ये एक सपना के तौर पे है और किस तरीके से बना है क्या है इसको हम किसी और वीडियो में कभी अलग तरीके से डिस्कस करेंगे, डिटेल में समझेंगे, क्योंकि ये भी एक जानने लायक हिस्ट्री है जिसको आपको जानकारी होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट स्लाइड पर चलें तो नेक्स्ट स्लाइड में हम बात करें कि मिस्र की सभ्यता को तीन ऐतिहासिक कालों में बांटा जाता है। जो मिस्र की सभ्यता हुई उसको तीन अलग अलग काटों में, कालखंडों में बांटा गया। किस तरह से कालखंड है, तो पहला कालखंड आता है आपका प्राचीन राज्य का, दूसरा आपका कालखंड आता है मध्य राज्य का, तीसरा आपका कालखंड आएगा नवीन राज्य का। तो इस तरह से तीन कालखंडों के अंदर में मिस्र की सभ्यता को बांटा गया। अगर आप देखोगे प्राचीन का राज्य के बारे में बात करें तो प्राचीन राज्य का जो टाइम पीरियड है ये रहने वाला आपका, जिसके अंदर हम देखेंगे प्राचीन साम्राज्य के दौरान वास्तुशिल्प, कला, प्रौद्योगिकी और आश्चर्यजनक विकास की हमें मतलब देखने के लिए मिल जाते हैं। इस टाइम पीरियड के अंदर में जो ये कालखंड था ना, यहाँ पे हम सबसे ज्यादा देखते हैं वास्तुकला का विकास हुआ, कला क्षेत्र के अंदर में विकास हुआ, प्रौद्योगिकी के क्षेत्र के अंदर में आश्चर्यजनक विकास का हमें साक्ष्य प्रमाण देखने के लिए मिल जाते हैं। वहीं पर अगर आप बात करोगे मध्य राज्य के बारे में, तो जो मध्य साम्राज्य थे वहाँ पे फेराओं, जो फेराएं होते हैं ना, उनको राजाओं के तौर पे राजाएं, राजाओं को फेराओं कहा जाता है। जैसे यहाँ पे कहते थे ना राजा अधिराज, ठीक है, महाराजा, तो उसी तरह से ना मिस्र के अंदर में फेराओं करके वहाँ पे फेराओं, फेराओं करके वहाँ पे राजाओं को बोला जाता था। देश की समृद्धि, स्थिरता को बहाल किया राजाओं ने, जो वहाँ के राजा थे उन्होंने देश की जो समृद्धि थी, स्थिरता था, उसको यहाँ पे बहाल किया। कला, साहित्य, विशाल इमारतों, परियोजनाओं का पुनरुत्थान के में प्रेरित किया। किस तरीके से कला का विकास हो सकता है, साहित्य का विकास हो सकता है, विशाल इमारतों को बनाया जा सकता है, उसको प्लानिंग किस तरीके से करना है, वापस से यहाँ पे राजाओं के द्वारा मध्य साम्राज्य के टाइम पीरियड के अंदर में स्टार्ट किया गया। अगर आप नवीन राज्यों की बात करो, ठीक है, नवीन राज्य के अंदर में देखोगे तो जो राजा हुआ करते थे वो अपनी सीमाओं को सुरक्षित करना, ठीक है, अपने पड़ोसी के साथ में कूटनीतिक संबंध को मजबूत बनाना और एक अद्भुत समृद्धि का काल के तौर पे स्थापित करना, ये स्टार्ट हो चुका था। तो मिस्र की पूरी सभ्यता को हम तीन कालखंडों के अंदर में बांट के पढ़ते हैं। कौन कौन सा आ जाता है, तो प्राचीन राज्य, मध्य राज्य और नवीन राज्य के तौर पे इसको हम बांधते जानते हैं। अगले स्लाइड की ओर चलते हैं। यहाँ पे हम बात करें तो प्राचीन मिस्र की जो सभ्यता है, कई उपलब्धियां इसकी कलाएं और स्मारक में संरक्षित हैं। अगर आप इनकी कलाओं देख, कला को देखोगे, किस तरह का आर्ट मिलता है वहां पे देखने के लिए, किस प्रकार के स्मारक बनाए गए, किस तरह का स्ट्रक्चर बना हुआ है, तो वही जो स्ट्रक्चर है, चाहे इनकी कला है, उसी के अंदर में इनकी उपलब्धियां में देखने के लिए मिल जाती हैं कि किस तरह से क्या उपलब्धियां थी। मिस्र की सभ्यता की अगर खासियत देखोगे तो पिरामिडों का निर्माण करना, जिस तरह से पिरामिडों का निर्माण हुआ ना, पिरामिड किस तरीके से बनाए गए मिस्र के अंदर में, पिरामिडों का स्ट्रक्चर किस प्रकार का था, पिरामिड को बनाने के लिए क्या तकनीक आजमाई गई, ठीक है, उसके बारे में भी डिटेल से आगे डिस्कस भी करेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो वही इसकी सभ्यता को खास करती है और ये इंपॉर्टेंट बनाती है। मिस्र के अगर प्राचीन खंडरों को देखोगे तो जैसे जैसे अगर मतलब जो मिस्र की सभ्यता है कहाँ पर है, तो खंडरों के अंदर में देखने के लिए मिल जाती है। तो मेफिस हो गया, थेबिस हो गया, कारकान कारनाक हो गया, यहाँ पर ये सारे ना खंडर के तौर पे जाने जाते हैं मिस्र के, जहां पर मिस्र से रिलेटेड जो उपलब्धियां हैं या संस्कृति है या कला है या स्मारक है वो हमें देखने के लिए मिल जाती है।
इनको राजाओं के घाटी के तौर पर लश्कर के अंदर में भी स्थापित किया गया। इसके बाहर स्थित थे कई सारे जो खंडर थे वो स्थित थे, जहां पर मिस्र से रिलेटेड बहुत सारी चीजें, उनकी सभ्यताओं से रिलेटेड बहुत सारे प्रमाण आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। पुरातात्विक अध्ययन एक महत्वपूर्ण केंद्र के तौर पर जाना जाता है मिस्र के बारे में जानने के लिए। अगर आपको मिस्र के बारे में जानना है तो सबसे इंपॉर्टेंट तत्व जो मिलता है हमें पुरातात्विक अध्ययन से ही मिलता है। अगर आप पुरातात्विक अध्ययन करोगे तभी आप मिस्र के बारे में जान पाओगे, मिस्र के बारे में समझ पाओगे, ठीक है। ये सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे देखने के लिए हमें मिलता है। यहाँ के जो शासक हैं उनको फारो के नाम से जाना जाता है, फारो फाराओं के नाम से जाना जाता है शासकों को, राजाओं को। यहाँ पे राजाओं को फारो बोला जाता था। जैसे आप भारत के अंदर में बात करोगे, भारत के अंदर का देखोगे स्थिति को, तो भारत के अंदर में क्या होता है कि राजा को महाराजा, धीराज, सम्राट, सम्राट अलग अलग नामों से जानते हैं। तो सेम तरीके से जो मिस्र के शासक हुआ करते थे उसको फारो के नाम से जाना जाता था। यहाँ पे कई प्रकार के धातु आपको देखे जाएंगे, देखने जाएंगे, मिलने के यूज करते हुए दिख जाते हैं लोग। जहाँ पे तांबा, सोना, इमारत बनाने के लिए काम में आने वाली जो पत्थर होते थे, ग्रेनाइट, पेराफीरी, बालू पत्थर आदि का उपयोग किया जाता था। अर्ध मूल्यवान जो पत्थर हुआ करते थे उनका उपयोग किया जाता था, जिसमें सुलेमानी हो गया, पाराबासी हो गया, सेलखड़ी हो गया। तो इस तरह के पत्थरों का उपयोग भी यहाँ पे देखा जाता है कि जो लोगों के द्वारा किया जाता था। अलग अलग तरीके से इसका उपयोग किया जाता था। और खुदाई के जरिए और लोगों को मतलब ना ये भी एक इल्म होता है, यहाँ पे पता चलता है कि इनको धातु का उपयोग पता चल चुका था किस तरह से कौन से धातु का उपयोग होता है, किस तरीके से मूल्यवान जो वस्तुएं होती थी उसका उपयोग किस तरीके से किया जाता है। और इसका ये भी प्रमाण मिलता है कि यहाँ पे व्यापारिक तौर पे भी इन पत्थरों का उपयोग किया जाता था, क्योंकि जो सिमिलर जो पत्थर है, जैसे सेलखड़े की बात करो, सुलेमानी की बात करो, इसके आसपास की सभ्यताओं के अंदर में भी इन पत्थरों का उपयोग देखने के लिए मिलता है, जिसके कारण से यह भी माना जाता है कि व्यापारिक तौर पर भी समृद्ध धीरे धीरे होते जा रहे थे। नवंबर के टाइम में अगर आप नवंबर का जो टाइम पीरियड देखोगे तो नवंबर में गेहूं और जौ की बुनाई यहाँ पे शुरू हो जाती थी। और किस तरह से यहाँ पे जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है ना पूरे मिस्र के अंदर में, इनकी उर्वरकता शक्ति, जो मिट्टी के अंदर में उर्वरकता थी ना, उपजाऊ भूमि, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पूरे मिस्र का रहता है। तो नवंबर में गेहूं और जौ की बुनाई शुरू हो जाती थी। यहाँ पे सिंचाई करने की जरूरत नहीं पड़ती थी। क्यों भैया सिंचाई करने की जरूरत क्यों नहीं पड़ती? गेहूं और जौ की बुनाई कर रहे हैं और यहाँ पे सिंचाई करने की जरूरत नहीं है। इसका सबसे बड़ा रीजन क्या होता था? नील नदी। क्योंकि जो मिस्र पूरा है ना नील नदी के तट पे बसा हुआ था और जो तटवर्ती भूमि थी ना वहां पे उर्वरकता शक्ति बहुत ज्यादा रहती थी, ऊपर से बहाकर लेकर आती थी। आप अगर देखोगे, हम पहले स्लाइड पे चलते हैं थोड़ा सा और थोड़ा सा समझते हैं नील नदी के बारे में। देखो ये पूरा नील नदी है, अगर ये नील नदी इस तरह से बहते हुए जा रही है ना, इस तरीके से बहते हुए जा रही है, तो ऊपर से ना धीरे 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 मिट्टी को काटते हुए लाती थी, जो पेड़ पौधे के जो पत्ते हैं, बाकी चीजें हैं, जड़ हैं, बाकी चीजें काटते हुए लाती थी। तो यहाँ पे जब लास्ट में ना लोअर इजिप्ट पे पहुंचती थी ना, तो पूरा उर्वरकता शक्ति से भर जाता था, जिसके कारण से इधर की जो भूमि होती थी ना पूरा उपजाऊ भूमि के तौर पे जाना जाता था, जिससे कृषि करना आसान हो जाता था। साथ ही साथ कई सारे कई मतलब साल में कई बार क्या होता था, बाढ़ जैसे हालात बनते थे।
जब ऊपर से पानी ज्यादा हो जाता था, ओवरफ्लो होता था, बाढ़ जैसी स्थिति रहती थी, तो भी यहाँ पे बाढ़ आता था ना, तो ऊपर से बहुत सारी जलोढ़ मृदा के बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ चुका है MHI 8 के अंदर में, तो वो भी बहकर आता था, जिसके कारण से ये पूरी भूमि जो होती थी उपजाऊ रहती थी, जिसके कारण से यहाँ पे खेती करना आसान हो जाता था। नील नदी सबसे बड़ी विशेषता और उसकी बाढ़ माना जाता है। नील नदी की जो सबसे बड़ी विशेषता थी ना, उसकी बाढ़ को ही हम लेके चलते हैं। नील नदी में अगर बाढ़ नहीं आता तो शायद ये उतना इंपॉर्टेंस नहीं रहता। नील नदी की जो बाढ़ था, जिसके कारण से उर्वरकता शक्ति सबसे ज्यादा आता था, उर्वरकता मिट्टी सबसे ज्यादा आती थी, वही इसे इंपॉर्टेंट बनाती है। यहाँ पे डेल्टा मिस्र का जो चारागाह था, ठीक है, जो मिस्र का पूरा चारागाह जहाँ पे जानवरों को चराया जाता था चारागाह के तौर पे, वहाँ पे पेपिरस पेपिरस सरकंडे, जो सरकंडे हुआ करते हैं ना, सरकंडे आपने देखा होगा आपके गांव घर में भी सरकंडे उगते होंगे, तो उसको यहाँ पे पेपिरस के तौर पे जाना जाता था। पेपिरस के घने रूप में उग जाते थे, जो पेपिरस हुआ करते थे वो घने रूप में उगते थे। पेपिरस का उपयोग क्या होता था मिस्र के अंदर में, तो यहाँ पे लेखन कलाओं के लिए भी ना यहाँ पे पेपिरस का उपयोग किया जाता था। पेपिरस का अब लेखन कला के लिए किस तरह से उपयोग किया जाता होगा, तो जो सरकंडे हुआ करते थे उसको काट कर नोखीला बनाया जाता था, ठीक है, नोखीला बनाकर एक निप के टाइप का, पेन का जो निप होता है ना उसकी तरह से बनाया जाता था, और उसको किलाकार विधि से, ठीक है, किलाकार विधि से मिट्टी के ऊपर में अंकित किया जाता था, चित्र बनाया जाता था, अलग अलग तरह के ड्राइंग की जाती थी, और लेखन कला के तौर पर सरकंडे का उपयोग किया जाता था लेखन कला के विकास के लिए, ठीक है। बाढ़ समाप्त हो जाने के बाद क्या होता था, जानवर और पशु पक्षी चरने के लिए, भोजन के लिए आते थे। जैसे देखो मिस्र के अंदर में बाढ़ आया, लोअर इजिप्ट के अंदर में, तो जो बाढ़ आया तो साथ साथ में उपजाऊ मिट्टी आ जाती थी, उर्वरक मिट्टी आ जाती थी। उसके बाद में क्या हो जाता था, यहाँ की मिट्टी में बहुत ज़्यादा नमी रहती थी। नमी रहने के कारण से क्या होता था कि यहाँ पे बुनाई करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता था। अब बुनाई करना आसान हुआ तो फसल भी अच्छी होगी, फसल अच्छी हुई तो साथ साथ में यहाँ पे बहुत सारे मात्रा में सरकंडे और बाकी घास वास भी उग जाते थे, जिसके कारण से पशु पक्षी का यहाँ पर आकर रहना, यहाँ पे भोजन करना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता था। चलिए अगले स्लाइड की ओर बढ़ते हैं। अगले स्लाइड की हम बात करें तो दक्षिण एशिया की अपेक्षा अगर आप तुलना करोगे तो दक्षिण एशिया की अपेक्षा मिस्र के अंदर में खेती करना बहुत ज़्यादा आसान था और कम श्रम के अंदर में खेती किया जा सकता था। यहाँ पे जो मुख्य तौर पे खेती की जाती थी गेहूं की, जौ की, फलियों का, चना और अन्य रबी जो फसल हुआ करते थे उनकी खेती करना आसान रहता था। यहाँ पे सिंचाई में ना तो बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, ना ही इसके लिए राज्य की केंद्रित व्यवस्था को आश्रित रहना पड़ता था, ठीक है, ये चीज़ देखा जाता था। जैसे देखो सिंचाई के लिए आज के समय में क्या है, भारत में एक टाइम पीरियड ऐसा आया जहाँ पे जो मुख्य तौर पे जो किसानी व्यवस्था थी, जहाँ पे कृषि किया जाता था, वो पूरी तरह से सिंचाई पे निर्भर थी। आज के समय में लोगों के पास भी देखोगे, अगर आप बिहार से बिलोंग करते हो, पंजाब से बिलोंग करते हो, या जहाँ पे कृषि की जाती है वहाँ से बिलोंग करो बिलोंग करते होगे, तो गवर्नमेंट एक पॉलिसी बनाती है सिंचाई को लेकर, बाकी किसानों को लेकर अलग तरह से पॉलिसी चलती थी, जिसमें सिंचाई का एक मुख्य रोल रहता था। अगर आप सिंचाई कर रहे हो, सिंचाई के लिए बिजली लगा रखे हो, जो मीटर लगाया होगा उस पर आपको ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा या उस पर छूट मिलता है। अलग अलग तरह के अलग अलग योजना होता है, उसके बारे में हम डिटेल से बात नहीं करेंगे। कहने के मतलब क्या कि हर राज्य द्वारा, हर एक सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा एक अलग से व्यवस्था किया जाता था, किस तरह से सिंचाई करना है, किस तरीके से कृषि करना है, किस तरह कृषि के अंदर में किस तरह से लोगों की हेल्प हो सकती है, उसको लेकर करना पड़ता था। और जो किसान हुआ करते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं आश्रित होते हैं। आज के समय में मैं बताऊँ तो पर मिस्र की जब हम बात करते हैं ना, तो वहाँ पे सिंचाई को लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट पे या राज्य गवर्नमेंट पे जो राज्य की केंद्रित व्यवस्था थी उस पर आश्रित होने की जरूरत नहीं पड़ती थी। इसका सबसे बड़ा रीजन क्या होता था कि बाढ़ के कारण से भूमि के अंदर में बहुत ज़्यादा नमी रहती थी, जो आसानी से फसल उग जाता था, और नील नदी की भरपूर पानी के कारण से भी वहाँ पे सिंचाई की ज़्यादा व्यवस्था करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, आश्रित रहने की जरूरत नहीं पड़ती थी। नील घाटी में जो नई उप, उपजाऊ मिट्टी भरती थी, ठीक है, नील घाटी में ना ऊपर से जैसे जैसे बाढ़ आता था उपजाऊ मिट्टी भरती चली जाती थी। बाढ़ और नियंत्रण सिंचाई के कारण से आवश्यकता से अधिक फसल हो जाती थी, ठीक है, जितनी जरूरत होती थी उससे ज्यादा फसल उगती थी, जिसके कारण से क्या किया जाता था, फसलों का बाहर में निर्यात भी किया जाता था, ठीक है, बाहर भेजा भी जाता था, जिसके जिसके सामाजिक विकास और सांस्कृतिक विकास को बढ़ावा दिया। इसके कारण से क्या हुआ, सामाजिक विकास को भी बढ़ावा मिल रहा था। अब देखो, ज्यादा अगर फसल हो रहा है तो आप क्या करोगे, उसको व्यापार करना शुरू करोगे। अगर व्यापार करोगे तो अपने दूसरे व्यापारिक संबंध बनाओगे, इससे क्या होगा, आपके पास में आर्थिक शक्ति आएगी, आर्थिक शक्ति विकास होगा। उस मेनली आप कहा जाए ना तो सामाजिक तौर पर आप विकास करोगे, सामाजिक तौर पर विकास करोगे, सांस्कृतिक तौर पर विकास करोगे, ठीक है, ये चीजें आपको देखने के लिए मिल जाती हैं। संसाधनों की अधिकता के कारण से अगर आपके पास संसाधन ज्यादा है तो आप क्या करोगे, प्रशासन ने घाटी और आसपास के रेगिस्तानों के क्षेत्र में खनिज दोहन कम कर दिया, ठीक है। अब मान लो संसाधन ज्यादा है तो आराम से खनिज दोहन की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी, मतलब संसाधन ज्यादा होते उनके पास में, जैसे जैसे ज्यादा हो रहे थे तो खनिज दोहन का भी वहां पे रोक लग जाता है एक तरीके से। एक स्वतंत्र लेखन प्रणाली का प्रारंभिक विकास हुआ। अब देखो, अगर मान लो किसी व्यक्ति के पास में पैसे की कमी नहीं है, तब वो नई नई चीज़ों के बारे में सोच सकता है कि आज पार्टी करना है, यार आज न्यू ईयर आ रहा है, चलो पार्टी करते हैं। जैसे कि आज को पता होगा आपको कि आज आपका थर्टी फर्स्ट दिसंबर है और कल से आपका नया साल शुरुआत हो जाएगा, तो अभी से एडवांस में आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं, जिससे आपका जो आने वाला साल हो बहुत अच्छा रहे, आप अच्छे से पढ़ो, आगे बढ़ो, इसकी मैं कामना करता हूं। और जो भी पीछे हुआ है, जिस तरह से भी बीता, उसको भूलना है और आगे एक नई शुरुआत के साथ में आगे बढ़ना है, ठीक है। यही सब हर बार करते हैं और यही इस बार भी करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि जैसे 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 इनके पास ना आर्थिक रूप से वो सशक्त बनते गए, जैसे जैसे उनके पास में ज़्यादा पैदावार हुआ, तो वो नई चीज़ों के ऊपर में भी ध्यान लगा पाए, जिसमें उन्होंने लेखन प्रणाली के विकास किया, सामाजिक विकास की ओर ध्यान दिया, सांस्कृतिक तौर पर अपने आप को बढ़ावा किया, ठीक है। और संसाधन की अधिकता के कारण से ही ये सारी चीज़ें संभव हो पा रही थी। सामूहिक निर्माण के कारण से कृषि परियोजनाओं को संगठित कर दिया गया, ठीक है। ऐसा नहीं था कृषि जो अलग अलग तरीके से करना है, संगठित कृषि व्यवस्थाओं का निर्माण किया गया जिससे संगठित तौर पे कृषि की जा सके। आसपास के क्षेत्रों में व्यापार, विदेशी दुश्मनों को हराने और मिस्र के प्रभुत्व को महत्व मजबूत करने का इरादा रखने वाली सेनाओं को प्रयोजित प्रयोजित किया गया। जैसे देखो, अब मेन क्या होता था कि अपने आपने अपना पेट भर लिया, ठीक है, आपके पास संसाधनों की कमी नहीं है, अनाज की कमी नहीं है, सामाजिक तौर पे आप विकास कर रहे हो, व्यापार कर रहे हो, सांस्कृतिक तौर पे विकास कर रहे हो, ठीक है, संसाधनों की अधिकता है आपके पास में, लेखन प्रणाली का विकास हो चुका है आपके पास में। तो अब यहाँ पे मेन चीज़ क्या आता है कि आपका जो व्यापार हो, विदेशी दुश्मन हो, उसको हराने के लिए आपको अपनी सेना का मजबूत करना पड़ेगा, एक ऐसा सेना का गठन करना पड़ेगा जो आपके लिए खड़ा हो। ये चीज़ें शुरुआत की जाने लगती है। तो एक पूरी तरह से साम्राज्य के तौर पर यहाँ पे विकास शुरू हो जाता है, जहाँ पे सैनिक तौर पर भी इसको मजबूत किया जाता है।
यहाँ पे हम लास्ट स्लाइड पे चलें तो रोमन युग का यह जो रोमन रोम शहर था, रोमन युग का जो रोम युग तक जो रोम शहर था वहाँ पे गेहूं का निर्यात यहाँ से किया जाता था, मिस्र से गेहूं का निर्यात किया जाता था। इस तरह जनसंख्या भी सघन हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा क्राउडी जनसंख्या यहाँ पे मिस्र के अंदर में धीरे धीरे फैलती जा रही थी। इसका मेन रीज़न क्या था कि भैया यहाँ पे उपजाऊ भूमि थी। आज दिल्ली के अंदर में देखोगे तो दिल्ली की जो कैपेसिटी है उससे ज़्यादा लोग यहाँ पे रह रहे हैं। बहुत सारे लोग यूपी, बिहार और अलग अलग जगह से पलायन करके यहाँ पे दिल्ली में आ रहे हैं। तो सबसे बड़ा रीज़न क्या है दिल्ली में आने का, तो यहाँ पे रोजगार व्यवस्था, ठीक है। यहाँ का जो रोजगार है भैया, कुछ भी रहोगे ना तो कुछ भी करके आप भूखे नहीं मरने वाले हो, कुछ ना कुछ करके खा लोगे, आपका दो टाइम का भोजन मिल जाएगा, ये माना जाता है। और वहीं पे व्यक्ति अगर बिहार में है या कहीं और है, वहाँ पे कुछ नहीं हो सकता उसका, अगर कुछ नहीं है अपना, अगर बैकग्राउंड नहीं है अच्छा तो ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो सेम चीज़ें जो यहाँ पे आप देखोगे मिस्र के अंदर में सघन जनसंख्या क्यों हो रही थी, क्योंकि यहाँ पे उपजाऊ भूमि थी, यहाँ पे रोजगार था, ठीक है, विकास करना ईजी था, जिसके कारण से चीज़ें हमें देखने के लिए मिल जाती हैं। विशाल पिरामिड बनाने में भारी संख्या में घाटी के मजदूरों को लगाया गया लगाया गया होगा और इससे कृषि उत्पादन में कोई बाधा नहीं पहुंची होगी। देखो अब मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि आपको कि जो मिस्र के अंदर में पिरामिड बनाया गया, ठीक है, पिरामिड बनाया गया तो पिरामिड ना आपको फोटो में देखने में छोटे लग रहे थे, वो पिरामिड बहुत बड़े बड़े हैं, कभी डिटेल में डिस्कस करेंगे उसके बारे में भी। तो जो पिरामिड का निर्माण किया गया वो ऐसा नहीं था कि दो चार लोगों को लगाकर निर्माण कर दिया गया होगा। यहाँ पे जनसंख्या सघन होने के पीछे भी एक कारण था। यहाँ पे ये भी माना जाता है, एक लॉजिक दिया जाता है इतिहासकारों के द्वारा में कि मजदूरों को बाहर से लाया गया होगा, पलायन करवाया गया होगा, जिसके बाद वो मजदूर वहीं पर आकर रहने लगे होंगे और वहीं पर रह गए, जिसके कारण से जनसंख्या में एक विस्तार हमें देखने के लिए मिलता है, सघन विस्तार हमें देखने के लिए मिल जाता है जनसंख्या के अंदर में। और यहाँ पे जो मजदूर लाए गए होंगे, क्योंकि जो पिरामिड बनाया गया तो उसके अंदर में बहुत सारे मजदूरों की जरूरत पड़ी होगी। ऐसा नहीं होगा कि दो चार दस मजदूर मिलकर काम कर रहे होंगे, शाम को दिहाड़ी लेना, ऐसा नहीं था। वहाँ पे बड़े संख्या में मजदूरों की जरूरत पड़ी होगी और साथ साथ में कृषि करने के लिए भी जो कृषक किसान थे उनकी भी जरूरत पड़ी होगी। तो ठीक है, यहाँ पे दो तरीके से लोगों को लाया गया होगा, जो एक कृषि करने के लिए भी राजी थे और दूसरा जो मजदूरी करने के लिए राजी थे। तो मजदूर जो लोग थे वो पिरामिड का निर्माण किए और जो कृषक थे वो कृषि पे ध्यान देते थे, जिससे वहाँ की जो उपज उपज है वो बनी रहे, जो वहाँ की व्यवस्था है वो चलती रहे, बाकी चीज़ें चलती रहे। तो इस तरीके से पूरा चीज़ हमें देखने के लिए मिल जाता है। ठीक है, मिस्र के इतिहास के अंदर में जो प्रारंभिक काल में पिरामिड युग के नाम से जाना जाता है, जो मिस्र का जो पूरा प्रारंभिक काल स्टार्टिंग का टाइम पीरियड है ना, उसको हम पिरामिड युग के नाम से जानते हैं। रीजन क्या है, क्योंकि मिस्र जो है इजिप्ट है, पिरामिडों का देश है, पिरामिड के लिए ही जाना जाता है। उसकी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है ना, खासियत है, वो पिरामिड ही निकल कर आती है। ठीक है, कभी हम डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है पिरामिड के बारे में जानने के लिए और बहुत कुछ है जानने के लिए, तो कभी उसको और किसी वीडियो के अंदर में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, बट रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी व्यूअर से, दो रिक्वेस्ट करूंगा। पहला ये कि आप हमारे चैनल The E Nub को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे और अच्छे से हम वीडियोस बना सकें, धीरे धीरे हम अपने आप को इंप्रूव कर सकें। और अगर आपको नोट्स चाहिए तो डायरेक्टली गूगल ब्लॉगर पे जा सकते हो, वहाँ से मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट आप सभी व्यूअर से ये रहेगा।
कि हम कुछ प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, आप हमें The E Nub को सपोर्ट करना चाहते हैं, तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके भी आप पे कर सकते हो, जिससे हमें बहुत मदद मिलेगी और हम और अच्छे से आपकी हेल्प कर पाएंगे। या फिर आप इन नंबरों पे फ़ोन पे, गूगल पे, यूपीआई जो भी करना चाहो, इस पे भी इस नंबर पे फ़ोन पे, पे करके आप कर सकते हो। मेरे नाम से ही आपको ये नंबर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे मेरे नाम से ये क्यूआर कोड और ये मेरे नाम से ही आएगा, तो आप कर सकते हो The E Nub को सपोर्ट करने के लिए। अगर हमारी वीडियो वैल्यूबल लग रही है आपको और कहीं ना कहीं आपके ऊपर में इम्पैक्ट डाल रही है, आपको लर्निंग में मदद कर रही है, तो आपसे जो भी मदद बन सकती है, ठीक है, आप कर सकते हैं। कोई वो बाउंडेड नहीं है कि आपको इतने रुपए का ही मदद करना है, ठीक है। आपके एक एक छोटे से हेल्प से हमें बहुत बड़ा इंपैक्ट हमें देखने के लिए मिलेगा हमारे सपोर्ट के अंदर में। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सभी स्टूडेंट्स हमारे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करेंगे, साथ ही साथ The E Nub को सपोर्ट करने के लिए थोड़ा सा एक अमाउंट पे भी करेंगे। तो यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में, अगले क्लास के अंदर में। Bye bye, take care, all the best.